दोस्तों नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे channel Shiv vet pet and cattle पर। आज हमारे एक सब्सक्राइबर हैं दीप धीमन जी, उन्होंने कमेंट किया था कि सर मेरा डॉग सात साल का है और बहुत ज़्यादा वोमिटिंग कर रहा है, बीमार है और मैंने ट्रीटमेंट भी करवाया था, ट्रीटमेंट करवाने के बावजूद भी कोई भी इम्प्रूवमेंट नहीं हुआ है। तो मैं उन्हें बताना चाहूँगा कि आप एक तो डॉग को दिन में दो तीन बार आधा आधा चम्मच शहद चटाएं और आपको ट्रीटमेंट क्या क्या करवाना है वो भी मैं आपको पूरा डिटेल से बताऊंगा, तो आप वीडियो में बने रहें। अगर किसी ने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो आप मेरी रिक्वेस्ट है कि आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद आप बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लें। बेल आइकन को प्रेस करने के बाद आप जो ऑल वाला ऑप्शन आता है उस पर क्लिक कर लें, जिससे आपको जो भी आगे हमारी वीडियो आती है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो अब हम बात करते हैं कि सात साल का है डॉग और बहुत ज़्यादा वोमिटिंग कर रहा है और पानी पहले तो खाना खाने के बाद वोमिटिंग करता था और अब तो पानी पीते ही वोमिटिंग कर देता है। तो इसमें क्या होता है कि आंत में टोनोसिटी आ जाती है, आंत में घाव हो जाता है और जलन होने लग जाती है। तो इसका क्या हमें ट्रीटमेंट करना है और इससे जैसे अगर कई बार क्या होता है कि इसमें टेम्परेचर भी बढ़ा हुआ रहता है और ये लक्षण पार्वो में भी आते हैं, तो आपको क्या ट्रीटमेंट करना है। तो एक तो आधा लीटर डीएनएस लेनी है, डीएनएस को बॉडी टेम्परेचर तक गर्म करना है। टेम्परेचर तक गर्म करने के बाद उसमें इंजेक्शन डालने हैं। तो एक तो मोनोसेफ डालना है 500 सौ और एक डालना है मिकोवेट एक्सल जिसमें मेथलोकोबालामिन है, तो मिकोवेट एक्सल पाँच एम एल डालना है। और ओप्टिन्यूरोन जो ह्यूमन वाले ओप्टिन्यूरोन एम्पुल आते हैं तीन एम एल के, तो आपको तीन एम एल वाले जो तीन एम्पुल है वो डालने हैं। और उसके बाद हमें पेरिनोरम और रेंटेक दो दो एम एल वो भी डालने हैं और आप आईवी लगा देंगे। और ये ट्रीटमेंट आपको तीन दिन तक करना है। और मस्कुलर में आप जो मेगलूडाइन इंजेक्शन आता है वो दो एम एल आपको लगवाना है। तो तीन दिन में डॉग है जो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। और आपको डिवॉर्मिंग भी करवाना बहुत ज़रूरी है, तो आप डिवॉर्मिंग भी समय डिवॉर्मिंग करवाना भी बहुत ज़रूरी होता है। अगर आप समय समय पर डिवॉर्मिंग करवाते रहते हो तो आपको ये समस्या नहीं देखने को मिलेगी। तो अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस कर लें। बेल आइकन को प्रेस करने के बाद आप ऑल वाले बटन पर क्लिक कर लें और अपने दोस्तों को वीडियो शेयर करें। आपको ऐसी ही नॉलेजेबल वीडियो मिलती रहेगी। अगर आप संपर्क करना चाहते हैं तो हमारे जो व्हाट्सएप नंबर चल रहे हैं उस पर आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।